नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में bihar daroga के 2213 पदों के लिए होने वाले पीटी एग्जाम एवं बिहार ईएसआई मेंस एग्जाम के बारे में बात करेंगे कि bihar daroga का पीटी एग्जाम एवं बिहार ईएसआई मेंस एग्जाम कब तक होंगे, क्योंकि इन दोनों एग्जामों का रास्ता साफ हो चुका है। तो चलिए जानते हैं bihar daroga के पीटी एग्जाम एवं बिहार ईएसआई के मेंस एग्जाम कब तक होंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो bihar daroga के 2213 पदों के लिए होने वाले पीटी एग्जाम एवं बिहार ईएसआई मेंस एग्जाम के लिए सबसे बड़ा बाधा था bihar daroga के 2446 के फाइनल रिजल्ट। तो bihar daroga के 2446 पदों का फाइनल रिजल्ट जारी हो चुका है। अब बीपीएसएससी को आगे चार एग्जाम कंडक्ट करवाने हैं, जिसमें कि bihar daroga के 2213 पदों के लिए PT exam, Bihar ESI mains exam, ASI steno skill test एवं रेंज ऑफिसर का इंटरव्यू, जिसमें कि bihar daroga के 2213 पदों के लिए होने वाले पीटी एग्जाम को छोड़ दिया जाए तो उन तीनों एग्जामों में मुश्किल से 5000 ही कैंडिडेट होंगे। तो इन चार एग्जामों में से bihar daroga के 2213 पदों के लिए होने वाले पीटी एग्जाम को छोड़ दिया जाए तो बीपीएसएससी को इन तीन बचे एग्जामों को कराने में उतना समय नहीं लिया जाएगा। ये बचे हुए तीन एग्जाम या तो bihar daroga के पीटी एग्जाम के पहले या बाद लिए जा सकते हैं। तो अब बिहार के सभी सरकारी कार्यालय 100% कर्मी के साथ खोल दिए गए हैं। तो अब बीपीएसएससी इन बचे हुए एग्जामों को जल्द से जल्द लेने की कोशिश करेगा। अगर बात करें bihar daroga के 2213 पदों के लिए होने वाले पीटी एग्जाम कब तक हो सकते हैं, तो ये एग्जाम आपका 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच हो सकते हैं। 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच bihar daroga के 2213 पदों के लिए पीटी एग्जाम हो सकते हैं। वहीं बिहार ईएसआई मेंस एग्जाम भी आपका अगस्त में ही होने की संभावना है। दोनों एग्जामों के रिलेटेड नोटिस आपको अगले महीने यानी कि जुलाई में देखने को मिल सकता है। तो bihar daroga के पीटी एग्जाम एवं बिहार ईएसआई के मेंस एग्जाम अगस्त एवं सितंबर में होने के ज़्यादा चांस हैं। तो इन दोनों एग्जामों के रिलेटेड नोटिस आपको जुलाई में देखने को मिल सकती है। तो इन दोनों एग्जामों के रिलेटेड जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।